चिणिया घर की सैर पशु हमारी मित्र हैं ये हमारी अनीक जरूरतों को पूरा करते हैं दादाजी बता रहे थे कि जिन्हें पाश से बांधा जाता है वे पालतु पशु कहलाते हैं जैसे गाय, घोडा, भैस, गधा, बकरी, आदी जो बीहन चंगल में रहकर मार्क पकडंडी बना लेते हैं उन्हें मृक कहा जाता है मैंने कहा दादाजी, मृक तो हिरनों को कहते हैं दादाजी ने कहा पहले सभी चंगली पशुओं को मृक कहते थे मृक का राजा होने के कारण आज भी शेर को म्रिगेंद्र कहा जाता है और शाखाओं पर रहने के कारण बंदर को शाखा म्रिग कहा जाता है दादा जी ऐसी बाते बता रहे थे कि अचानक दादी जी बोल पड़ी आप इसे चिडिया घर क्यों नहीं घुमालाते वहां इसे तरा तरा के पशु पक्षी देखने को मिलेंगे दादी जी की सलाह सुनकर मुझे भी अच्छा लगा और दादा जी खोबी रविवार को हमारा कारिक्रम चिडिया घर जाने का बना मुख्य द्वार से दादा जी ने टिक्टे खरी दी और हमें लेकर अंदर चले गए वहां हमें सबसे पहले अनीक प्रकार की पक्षी दिखाई दिये जिन में विविद रंगों की चिडिया भी थी वहां से जब हम आगे बढ़े तो एक भालू दिखाई दिया वही पर मुझे मेरे सहपाथी, सेजल, मानसी, गौतन दिखाई दिये चिडिया घर में उनका साथ मुझे पहुत अच्छा लगा दादा जी ने बताया भालू, हाथी, हेरण आदे, जंगली पशु कहलाते हैं कुछ लोग इन्हें पालते भी हैं लेकिन ऐसा करना गैर कानूनी है अभी हम यह सुनही रहे थे कि अचानक शेर की तहाण ने हमें चोका दिया सेजल तो डर ही गई थी दादा जी ने कहा बेटी, यह तो पिंजरे में बंध है इसलिए डरने की कोई बात नहीं हम शेर के पिंजरे की ओर जयने लगे तो हमें कुछ दूर दूसरे बड़े-बड़े पिंजरों में चीता, भेडिया और बाग दिखाई दिये बड़ी-बड़ी जाली के बाड़े में कैत एक पड़े से खुले मैदान में हमें जिराफ दिखाई दिये हम तो इनहीं देख कर हैरान ही रह गए मैंने पूछा दादाची, ये सभी पशु भारत में ही पाय जाते हैं दादाची ने बताया इस चिड़िया घर में वे देशों से दुरलब नसल के चीवजन्तू भी मंगा कर रखे गए हैं ऐसा कहते कहते वे हमें एक तालाब की ओर ले गए जिसमें खुपसूरत बतके तैर रही थी तालाब के किनारे पर बगुले, टिटहरी और हंस बैठे थे अब हमें फूक लग चुकी थी हम सबने हरी हरी खास पर बैठ कर खाना खाया गौतम ने एक सुरीला गीट भी सुनाया पशुपक्षी और जल जन्तु देखने के बाद दादाजी हमें एक कृत्रिम जील की ओर ले गए जहां कुछ नौकाई खड़ी थी हम भी एक नौका में बैठे और नौका फिहार करने लगे हमारा वहां से आने का मन ही नहीं कर रहा था पर दादाजी के कहने पर नाव से उत्रे और हाथी के बाड़े की ओर जाने लगे रास्ते में तरा-तरा के और पशुपक्षी दिखाई दिये हाथियों को देखना मुझे जीवन भर याद रहेगा क्यूंकि हाथियों से डरी हुई मानसी का कापना मैं भूल नहीं पाता हाथी देखने के बाद दादाजी ने कहा ये पशुपक्षी हमारे बहुत काम आते हैं घोडा, गधा, खचर और उंट सवारी करने तथा बोज़ा ढोने के काम आते हैं तो गाय, भैस, बकरी आदी, दूद घी से हमारा पोशन करती हैं भेड हमें उन देती है तो दूसरे अनिक पशुवों के चमडे से हमारे जूते, थैले और अन्य सामान बनाए जाते हैं सीजल, मानसी और गौतम ने कहा दादा जी, धन्यवाद, आपने हमें बहुत अच्छी जानकारी दी चिडिया घर में आये हमें पांच खंटे हो गए थे दादा जी के साथ हम घर तो लोटाए पर मेरा मन अभी भी चिडिया घर के इर्द किर्द ही घूम रहा था पर मेरा में आये हमें लोटाए